Hello friends, welcome back to FixStudy. आज बात की जाएगी किसकी, BSTC की। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और यकीन मानिएगा जब ये पूरी रणनीति आप लोग जान लोगे तो साढ़े चार सौ प्लस नंबर लाना अपने लिए कितना आसान है, ये बात सभी को पता लग जाएगी। तो बात करते हैं सबसे पहले जिसने अभी BSTC का फॉर्म भरा है, जिसे कोई जानकारी नहीं है कि पेपर कैसा आएगा, कितने प्रश्न किस टाइप से पूछे जाएंगे, जीके कितने नंबर की आएगी, तो सारी चीजें आज मैंने क्लियर कर दी आप सभी को। तो यहाँ पर देखिएगा बोर्ड पर प्रश्न कितने आएंगे अपने पास, 200 क्वेश्चन आएंगे। आप सभी ने सही सुना है, कितने क्वेश्चन आएंगे अपने पास में, 200 क्वेश्चन आएंगे और प्रत्येक प्रश्न 3 नंबर का होगा। कितने नंबर का होगा, 3 नंबर का होगा। इसका मतलब क्या हुआ, जो पूरा पेपर होगा वो कितने अंक का होगा अपने पास में, 600 अंक का होगा। और अपने लिए सबसे अच्छी बात क्या है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। आप सभी ने सही सुना, इसमें क्या नहीं होगी भाई, नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। तो ये अपने लिए प्लस पॉइंट हो जाएगा। अपन को पूरे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है दोस्तों। कितने क्वेश्चन, पूरे 200 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है। फिर आगे बात करते हैं कि जीके के कितने क्वेश्चन आएंगे। तो जीके के आएंगे अपने पास में कितने क्वेश्चन, 50 क्वेश्चन। और प्लस पॉइंट ये रहेगा, इसमें अपन से राजस्थान जीके ही पूछी जाएगी। कौन सी जीके, राजस्थान जीके, जैसे बावड़ियां हो गए, महल हो गया, युद्ध हो गए, ठीक है, स्थापत्य कला जितनी भी है वो हो गई, ठीक, आभूषण से संबंधित क्वेश्चन आएंगे इसमें। तो अपन को जीके कंप्लीट करनी है, कितने क्वेश्चन, 50 क्वेश्चन। उसके बाद में रीजनिंग का पोर्शन आता है अपने कितना, 50 क्वेश्चन का। तो अपने जो अपना जो ये यूट्यूब चैनल है FixStudy, इस पर मैंने पूरे क्वेश्चन आपको 50 क्वेश्चन किस तरीके से करने हैं, कैसे के प्रश्न आएंगे, सारी वीडियोस उस पर अवेलेबल है। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों टीचिंग एप्टीट्यूड की। जी हाँ, शिक्षण विधियां, इसके भी कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, 50 क्वेश्चन आ रहे हैं। और उसके बाद में हिंदी और इंग्लिश, इसके भी कितने आएंगे, 50 क्वेश्चन आएंगे। जो विद्यार्थी अभी ट्वेल्थ पास आउट हुए हैं उनके लिए यहाँ पर प्लस पॉइंट इसलिए बन गया है क्योंकि हिंदी में क्या पूछा जाएगा, 30 प्रश्न में संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, विलोम शब्द, मुहावरे, लोकोक्तियां। आप लोगों ने अभी अभी पढ़ा होगा ये सारी चीजों को, वही चीजें वापस रिपीट होगी। तो यहाँ पर 30 नंबर अपने कहीं नहीं गए, ठीक है ना। 30 क्वेश्चन पूरे के पूरे अटेम्प्ट होने चाहिए। फिर इंग्लिश में देखो भी कितने क्वेश्चन आएंगे, 20 क्वेश्चन। ये सारी चीजें आप लोगों ने ट्वेल्थ में पढ़ी होगी क्योंकि इसमें इंग्लिश में पूछा जाएगा आपसे, जैसे डायरेक्ट इनडायरेक्ट आ गए अपने पास में, एक्टिव पैसिव हो गया, ये सारी चीजें वापस रिपीट होगी। और दोनों के मिलाकर कितने क्वेश्चन आने वाले भी, 50 क्वेश्चन अपने पास आएंगे। फिर देखिए दोस्तों जो नए बच्चे होते हैं जिन्होंने कोचिंग नहीं की है या फिर जिन्होंने कभी अभी जाना ही नहीं है कि बीएसटीसी क्या है, किस प्रकार से तैयारी करनी है, तो उनमें परेशानियां क्या-क्या आती है उनके सामने। तो सबसे पहली परेशानी आती हुई कि कोचिंग करे या फिर नहीं करे। तो ये मैटर नहीं करता है कि कोचिंग कौन सी करनी है, किस क्लासेस से मैं कोचिंग करूं, ये निर्भर करता है आप लोगों पर कि आपकी क्षमता कितनी है। अगर आप घर पर बैठकर अच्छी तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हैं पूरी तो कोचिंग मत जाना। अगर ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं है तो कोचिंग अपन को जरूर करनी है। कोचिंग करने का फायदा क्या रहेगा, उससे अपन को पता लग जाएगा कि कौन सा क्वेश्चन कहाँ से आता है, क्योंकि जितने भी अध्यापक पढ़ाने वाले होंगे वो सभी अनुभवी टीचर होते हैं भाई, है ना। तो कोचिंग किस पर निर्भर करता है, स्वयं पर। उसके बाद बात करते हैं बुक कौन सी खरीदे। अब बीएसटीसी की अपन तैयारी कर रहे हैं तो बुक भी बेस्ट होनी चाहिए। अब Best Book के लिए क्या करें भाई, अभी मैं आपको सजेशन दे दूं कि सिकवाल की खरीदना, लक्ष्य की खरीदना, तो अपन को देखना है कि बेस्ट मैटर किसमें लिखा हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो सबसे अच्छी जो भी बुक होगी वो अपन को प्रिपेयर करनी है। बुकें भी सभी अच्छी होती है, लक्ष्य की ले लो, सिकवाल की ले लो, दक्ष की ले लो, सभी में मैटर बहुत शानदार है। ठीक है दोस्तों, तो बुक आप कोई सी भी ले सकते हैं। फिर उसके बाद में नोट्स कैसे कंप्लीट करना है अपन को, तो जो भी आप बुक लेकर आओगे, जैसे कोई भी क्वेश्चन आया और उसमें बहुत सारी जानकारी दी होती है, तो नोट्स अपन को इस तरीके से बनाने हैं कि उसमें से मेन मेन जो पॉइंट होंगे वही अपन को निकालने हैं और जो बाकी चीजें होगी वो अपन को छोड़ देना है। इस प्रकार कौन से नोट्स बनेंगे अपने पास, शॉर्ट नोट्स बनेंगे जो अपने जब पेपर आएगा, एक महीने की अपने पास रणनीति है, तो जो लास्ट के 10 से 10 दिन बचेंगे उसमें वो पूरे नोट्स किस प्रकार से पढ़ने हैं वो अपन को इस प्रकार अपन को तैयार करने हैं। फिर बात आती है किसकी, लाइब्रेरी की। तो लाइब्रेरी जाना है या नहीं जाना है ये डिपेंड करता है आप लोगों पर। जैसे जो ट्वेल्थ पास आउट हुआ है अभी, उसकी सिटिंग कम से कम 6 से 8 घंटे अवश्य रही होगी, क्योंकि जो बच्चा पढ़ रहा है वो डेली 6 से 8 घंटे अवश्य पढ़ा होगा। अगर आप लाइब्रेरी जाते हो सुबह, जैसे अपन ने मॉर्निंग में कर लिया कि ज़्यादा मेरे से बैठक नहीं होती है तो 3 घंटे सुबह और 3 घंटे शाम को चले जाओ, 6 घंटे में अपना काम आराम से हो रहा है। इतना बड़ा एग्जाम नहीं है कि 12-12, 15-15 घंटे अपन को पढ़ना पड़े। तो हाईएस्ट कितना पढ़ना है अपन को, ज़्यादा से ज़्यादा 6 से 8 घंटे पढ़ना है। इतना क्यों पढ़ना है भाई, क्योंकि टाइम रह गया अपने पास में कितना, एक महीना, और एक महीने में अपन को 200 क्वेश्चन कंप्लीट करने हैं। ठीक है दोस्तों, फिर उसके बाद में देखो भाई, अब परेशानियां बनाई है तो उसका क्या होगा, समाधान भी होगा। समाधान देखो भाई, पुराने बीएसटीसी पेपर ले, कौन से पेपर लेने अपन को, प्रीवियस पेपर।
जो अच्छी स्टेशनरी पर आप लोगों को मिल जाएंगे। उनसे क्या होगा, उनसे आपको पता लगेगा कि जीके में क्वेश्चन कहाँ से पूछ रहा है, रीजनिंग में कहाँ से आ रहे हैं, शिक्षण विधियों में क्वेश्चन कैसे बनेगा और किस लेवल का बनेगा, ये भी आप लोगों को पता लग जाएगा। ठीक है, तो पुराने बीएसटीसी पेपर लेने हैं। उसके बाद में आपको लेना है क्या, प्रैक्टिस सेट, वो भी किस प्रश्नों का, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का। वस्तुनिष्ठ का मतलब जिसमें केवल क्वेश्चन और उसका डायरेक्ट क्या लिखा हो, आंसर लिखा हो। उससे क्या होगा, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस होगी पेपर उतना ही आसान बनता चला जाएगा। तो इसके बाद में देखो भाई, लक्ष्य क्या होना चाहिए अपना, 600 अंक में से कितने लाने अपन को, 450 अंक लाने। 400 प्लस नंबर आएंगे तभी आप जिस जिले में रहते हो वहां का जो अच्छा अच्छे से अच्छा जो कॉलेज होगा वो आप लोगों को मिल पाएगा। यदि किसी के 300 नंबर आते हैं कितने में से, 600 में से, तो फिर अपन जैसे ऑल राजस्थान करेंगे तो कोई से भी जिले में अपन को कॉलेज मिल सकता है। लेकिन यदि टारगेट कितना रहा, 450 प्लस रहा, तो अपना मनचाहा कॉलेज अपन प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये पूरी जो रणनीति है, अगर अपन सिस्टम से चलेंगे तो एक महीने की रणनीति में पेपर क्या हो जाएगा, पास हो जाएगा। इतना बड़ा एग्जाम नहीं है, तो सारी चीजें अपन को देखकर चलना है, बुक कौन सी लेनी है, आ, सारी चीजें, क्वेश्चन कैसे अटेम्प्ट करने हैं, प्रैक्टिस सेट कौन से लेने हैं। ठीक है दोस्तों, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो ताकि दूसरे दोस्त भी इसको देख सके।